हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो आज जो है है प्रॉमिस डे, तो सबसे पहले आप सबको हैप्पी प्रॉमिस डे। <laughs> तो आप सब अपने आप से एक प्रॉमिस करें, आपके पार्टनर अगर आपके साथ नहीं है तो आप खुद से प्रॉमिस करें, ठीक है? आप खुद से प्रॉमिस करें कि आप बहुत खुश रहेंगे, आप अपने आप को हील करेंगे। आप ये प्रॉमिस करें कि आप निगेटिव नहीं होंगे। आप ये प्रॉमिस करें कि आप की वजह से कभी किसी को दुख नहीं होगा। आप अपने आप से कोई एक प्रॉमिस, कम से कम कोई एक प्रॉमिस ज़रूर करें और उस पर अमल करने की भी कोशिश करें कि आप वो करेंगे। मुझे बहुत खुशी होगी कि आप जो है निगेटिव ना सोच करके पॉजिटिव होंगे और आज जो है आप किसी ना किसी का भला ज़रूर करेंगे, किसी ना किसी के लिए स्टैंड ज़रूर लेंगे, या किसी ना किसी के लिए जो है आप पॉजिटिव जो है ना उसको सुझाव ज़रूर देंगे अगर उसको चाहिए होगा आपसे तो, ठीक है? तो आशा करती हूँ कि आप सब जो है कोई एक प्रॉमिस ज़रूर करेंगे, ठीक है? चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। आज की रीडिंग का टॉपिक यही है कि आपके जो पार्टनर हैं क्या सोच रहे हैं वो आज, ठीक है? रीडिंग का टॉपिक यही रहेगा, देखेंगे कि क्या सोच रहे हैं वो आज आपके बारे में। ओके, सो जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव रीडिंग है, और आज सुबह की फीलिंग्स जानने की हम कोशिश करेंगे कि आपके पार्टनर की सुबह की फीलिंग्स क्या रही और उनकी थिंकिंग क्या है आपके लिए। ओके, डन डन। चलिए सबसे पहले मैं करूंगी आप लोगों के लिए हीलिंग। हीलिंग प्रोसेस स्टार्ट करेंगे हम। उसके लिए आपको पता है कि आपको क्या करना होता है। गहरी लंबी सांस लीजिएगा, ठीक है? और उसके बाद से ये जो साउंड मैं क्रिएट करने जा रही हूँ इसको सुनना है, चाहे आप आंखें खुली रखें चाहे आप आंखें बंद रखें, ठीक? चलिए करते हैं स्टार्ट। आंखें बंद कीजिए, पर्सन के ऊपर फोकस कीजिए, ठीक है?
ओम शांति। चलिए I hope आप सबका मन थोड़ा शांत जरूर हुआ होगा। अगर आप इस साउंड पे फोकस करेंगे तो आपका मन शांत जरूर होगा। I hope आप सब म्यूजिक चैनल से भी जुड़े होंगे और वहां पे म्यूजिक भी सुन रहे होंगे। चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। सबसे पहले करते हैं आपके पर्सन की एनर्जी को चेक। आज की एनर्जी को चेक करते हैं आपके पार्टनर की। ओके, सुबह की एनर्जी क्या थी इनकी, आंखें खुलते ही इनकी एनर्जी क्या थी, प्लीज मुझे गाइड कीजिएगा। आपकी भी एनर्जी मैं चेक करूंगी आज, ठीक है। सबसे पहले आपकी एनर्जी चेक करूंगी, फिर आपके पार्टनर की एनर्जी चेक करूंगी। ओके, प्लीज मुझे गाइड करिए। जो भी मेरे व्यूवर्स देख रहे हैं उनकी एनर्जी क्या थी आज सुबह। ओके, एक और कार्ड आपके लिए। अब आपके पार्टनर की एनर्जी क्या थी, एक कार्ड। ओके, और म्यूचुअल एनर्जी क्या थी, इसके लिए भी एक कार्ड हम निकालते हैं आज। ये है आप लोग के mutual. Bottom of the deck, the temple path. प्रार्थना की जा रही है, बहुत ज्यादा प्रार्थना की जा रही है। चलिए आपकी एनर्जी है तो चेक करते हैं। सबसे पहला कार्ड डोर टू रोमांस का card. Okay, man holding a heart, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही खूबसूरत सी एनर्जी। यहाँ पे द थिंकिंग वुमेन। ओके, तो यहाँ पे जो भी मेरे व्यूअर्स देख रहे हैं, ठीक है, ये हर जेंडर के लिए है reading, male female married unmarried same gender sex, हर कोई देख सकता है ये रीडिंग, पहले ही मैं बता दे रही हूँ। ओके, तो यहाँ की एनर्जी बता रही है कि आज जो सुबह सुबह है आपकी एनर्जी क्या थी। सबसे पहले आपके साथ आपके पार्टनर की न्यू बिगनिंग हो। आप बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक थे आज। आज सुबह उठते ही आपको बहुत ही अच्छे अच्छे ख्याल आ रहे थे। आपने नाइट के टाइम में जो है जब भी आप सोए होंगे अपने पार्टनर के बारे में सोच करके सोए थे और सुबह उठते ही आपको बहुत ही खूबसूरत सा रोमांटिक सा सपना आया, या फिर आपके पार्टनर का नाम दिखा, आप आपके पार्टनर का चेहरा देखा, ठीक, या फिर उनसे रिलेटेड उनका लास्ट मोबाइल नंबर का जो थ्री डिजिट है, फोर डिजिट है वो दिखा होगा, या शुरू का दिखा होगा, इनका डीओबी दिखा होगा। आपने कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ देखा है जिससे जो है ना आप पॉजिटिव फील कर रहे थे। आपको ऐसा फील हो रहा था आज सुबह सुबह ही कि आपके पार्टनर का कॉल आ जाएगा, मैसेज आ जाएगा, क्योंकि आपके अंदर वो थी। आप सुबह सुबह ही बहुत ज़्यादा रोमांटिक फील कर रहे थे, बहुत ही ज़्यादा रोमांटिक वे में, है ना। आप यही सोच रहे थे कि आज मेरा पार्टनर कॉल करेगा, मैसेज करेगा और मुझे प्रपोजल देगा। कहीं ना कहीं आपके दिल में, दिमाग में ये बैठा हुआ था आज सुबह, ठीक है। आपकी एनर्जी काफ़ी हाई थी, बहुत अच्छी एनर्जी थी, बहुत पॉजिटिव एनर्जी थी, ठीक है। यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि कुछ लोगों ने डिसीजन लिया है अपनी हायर स्टडी करने का, आउट ऑफ कंट्री जाकर के हायर स्टडी लेने के लिए। तो ये लोग भी, ये भी मुझे नजर आ रहा है कि आप ये भी सोच रहे हो कि मेरी लाइफ में, लव लाइफ में कुछ नहीं हो रहा है, मेरे रिलेशनशिप में कुछ नहीं हो पा रहा है, तो क्यों ना मैं हायर स्टडी के लिए आउट ऑफ कंट्री जाऊं, ठीक है। तो आप आउट ऑफ कंट्री जाने के बारे में सोच रहे हो या फिर किसी कॉलेज में एडमिशन लेने के बारे में भी सोचते हुए दिख रहे हो, कहीं हायर स्टडी के लिए यहाँ पे दिख रहा है, ऐसा सोचते हुए, ऐसा फील करते हुए, ठीक है। तो आपकी जो एनर्जी थी हाई थी और एक न्यू बिगनिंग करने वाली एनर्जी यहाँ पे दिख रही है, अपने जीवन की न्यू बिगनिंग, ठीक है। तो आपके अंदर वो भी मुझे नजर आ रही है। बात करते हैं आपके पार्टनर की एनर्जी क्या थी आज सुबह सुबह। Victory, very nice, door to value and happy family, ठीक है। तो आपके पार्टनर की भी एनर्जी आज सुबह की बहुत अच्छी थी। ये पर्सन का दिख रहा है कि सुबह सुबह ही जो है ना अपने रिलेशनशिप में हो या अपनी ज़िंदगी में हो, यहाँ पे इस पर्सन को विक्ट्री चाहिए, ठीक है। क्योंकि यहाँ दिख रहा है कि आपने और आपके पार्टनर ने दोनों ने ही सपना देखा है आपके साथ, ठीक है। जैसे कि रिलेशनशिप, ठीक है, रिलेशनशिप यानी कि फैमिली, ठीक, फैमिली के साथ आगे बढ़ना, फैमिली के बारे में सोचना, फैमिली के बारे में सोच करके एक दूसरे के साथ बहुत ही अच्छा बॉन्ड क्रिएट करना, है ना। तो यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पार्टनर जो है बहुत ही अच्छी एनर्जी में ये भी थे और इसलिए शायद आप भी पॉजिटिव थे। यहाँ पे कहीं ना कहीं इनको ये भी फील होता हुआ दिख रहा है जैसे कि हमारा जो है ना अब अच्छा टाइम आने वाला है, अब हमारी ज़िंदगी में बहुत बेहतरीन टाइम आने वाला है, जो प्रॉब्लम थी ये ख़त्म हो गई और अब जो है अब कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। यहाँ पे ऐसा फील करते हुए आपके पार्टनर भी दिख रहे हैं, यानी कि आज सुबह आपके पार्टनर भी पॉजिटिव थे और आप भी पॉजिटिव थे, दोनों की एनर्जी मुझे बहुत पॉजिटिव फील हो रही है, ठीक है। एक बहुत ही खूबसूरत सा जो है ना एक फैमिली पे यहाँ पे दिख रहा है, जैसे कि आपसे मिलने की उम्मीद, आपसे मिलने की चाहत जो है ना इनकी जो विश है वो फुलफिल होते हुए दिख रही है इनको, ऐसा लग रहा है। आपके साथ भी इन्होंने सपना देखा और आपने भी इनको सप, सपने में देखा, जिसमें जो है ना आप इनके साथ अपने बच्चों के साथ है ना एक बहुत ही खूबसूरत सी फैमिली बना करके और आप लोग कहीं गए होंगे घूमने, ठीक है। ऐसा आपके पार्टनर को सपना आया था जिसकी वजह से जो है ना एकदम से ये खुल के है ना बहुत ही पॉजिटिव एनर्जी में थे ये पर्सन। चलिए बात करते हैं कि म्यूचुअल एनर्जी क्या थी आपकी आज सुबह की।
स्ट्रैटेजी, यानी कि दोनों प्लानिंग कर रहे हो, दोनों के दोनों विक्ट्री कैसे मिलेगी इस रिलेशनशिप में, तो यहाँ पे दिखा जा रहा है आपके तरफ से भी आप भी कुछ प्लानिंग कर रहे हो अपने फ्यूचर को लेकर के, और आपके पार्टनर भी प्लानिंग करते हुए दिख रहे हैं, यानी कि दोनों ही एक दूसरे के लिए प्लानिंग, फुल प्लानिंग करते हुए दिख रहे हो। पूरी तरीके से जानते हो कि ऐसे जो है ना, ऐसे चलने से नहीं होगा, ऐसे धीरे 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 चलने से नहीं हो पाएगा, हमें जो है ना आगे बढ़ना पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं आपके अंदर भी फीलिंग्स हैं, इमोशंस हैं, तो दोनों की एनर्जी मुझे फील हो रही है कि दोनों ही जो है ना प्लानिंग करते हुए दिख रहे हो, बहुत बेहतरीन सी प्लानिंग करते हुए दिख रहे हो। ऐसा फील हो रहा है कि हाँ अब जो है ना रिलेशनशिप में विक्ट्री चाहिए तो चाहिए, ठीक है, वैसा हो गया है दोनों का दोनों, ठीक है। तो यहाँ पे ये दिख रहा है। चलिए कुछ और कार्ड्स हम निकालेंगे Tarot कार्ड से, देखते हैं कि आपके जो पार्टनर हैं आज सुबह क्या सोच रहे थे आपके बारे में। इतनी ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जी थी, अगर इतनी एनर्जी आपके साथ रेजोनेट की है तो रीडिंग आपके लिए है। ओके, चलिए कार्ड्स की बात करते हैं यहाँ पे। प्लीज मुझे गाइड करें एंजल्स, यूनिवर्स एंसेस्टर्स। ओके, वाह, क्या सोच रहे थे? Four of wands, chariot, wow, बहुत ही खूबसूरत सी एनर्जी आ रही है यहाँ पे। Three of cups, seven of swords, three of pentacles, eight of wands, यहाँ पे है द स्टार का card, four of swords. Okay, bottom of the deck भी देख लेते हैं। बॉटम ऑफ द डेक है यहाँ पे द डेविल की एनर्जी। ओफो, तो कोई नहीं, यहाँ पे दिख रहा है कि आज सुबह सुबह आपके पार्टनर सोचते हुए दिख रहे हैं आप दोनों के बीच में जो लोग आ रहे हैं, यानी कि जो थर्ड पार्टी आ रही है आप दोनों के रिलेशनशिप में, यहाँ पे थर्ड पार्टी इन्वॉल्व है, पूरी तरीके से इन्वॉल्व है, और थर्ड पार्टी की वजह से ही आप दोनों के रिलेशनशिप में इतनी ज़्यादा मुश्किलें आ रही हैं, ठीक है। इतना ज़्यादा प्रॉब्लम आ रहा है, कभी आपके पार्टनर आपको गाली दे देते हैं तो कभी कुछ तो कभी कुछ, ठीक है, कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ होते रहता है, जिसकी वजह से आपके और आपके पर्सन के बीच में काफ़ी ज़्यादा मिसअंडरस्टैंडिंग्स बढ़ गई हैं, और मिसअंडरस्टैंडिंग्स बढ़ने के कारण से कहीं ना कहीं आप दोनों ही एक दूसरे के लिए गलतफहमी पाल रहे हो, ठीक है। आपके माइंड में कुछ है, आपके पार्टनर के माइंड में कुछ है, लेकिन क्लैरिटी क्या है, सच्चाई क्या है, वो नज़र नहीं आ रही है, ठीक। तो यहाँ मुझे नज़र आ रहा है कि आपके पार्टनर आपके पार्टनर जो है ना उस उस एनर्जी से बाहर निकलना चाहते हैं, यानी कि ये अपने आप को इनके ऊपर जो ब्लेम लगा है, ये पर्सन के ऊपर जो ब्लेम लगा है, आपने लगाया है या इन्होंने खुद सोचा है कि हाँ वो पर्सन मेरे बारे में ऐसा सोचता होगा या सोचती होगी, तो इसको क्लियर करना ज़रूरी है। ये पर्सन क्लियर करना चाहते हैं और ये पर्सन क्लियर करना चाहते हैं बात करके, ठीक है, आपसे मिल के। यहाँ पे ये पर्सन सोचते हुए दिख रहे हैं, रात भर इन्होंने सोचा है आपके बारे में, रात भर यानी कि कल की रात आप भी सोच रहे थे और आपके पार्टनर भी सोच रहे थे, दोनों के दोनों सोच रहे थे एक दूसरे के बारे में ही कि क्या है, ठीक है। क्योंकि ये जो कनेक्शन है ना, देखो आप दोनों का जो स्पिरिचुअल कनेक्शन है, ठीक, तो स्पिरिचुअल कनेक्शन होने की वजह से आप दोनों ही एक दूसरे के बारे में सोचते हो और एक दूसरे से कभी अलग नहीं हो पा रहे हो। अलग होने की चाहत बहुत बार की, अलग होने के लिए आपने मूव ऑन करने की भी कोशिश की, लेकिन नहीं हो पाते हो। क्यों नहीं हो पाते हो? क्योंकि यहाँ पे स्पिरिचुअल कनेक्शन है आप दोनों का, ठीक। यहाँ पे दिख रहा है कि या तो आप लोग ट्विन फ्लेम जर्नी में हो या तो आप लोग सोलमेट कनेक्शन में हो, ठीक। तो जिसकी वजह से जो है ना यहाँ पे आपको ये सारी प्रॉब्लम्स झेलनी पड़ती हैं। और मैं देख पा रही हूँ कि आज सुबह जो है आपके पार्टनर सोचते हुए दिख रहे हैं आपको मैरिज का प्रपोजल देने के बारे में। आज तो ऐसे भी प्रॉमिस डे है, तो ये पर्सन बता सकते हैं आपको, बोल सकते हैं कि हाँ मैं तुमसे कभी दूर नहीं होऊंगा या दूर होना ही नहीं चाहता, तुमसे मैं कभी भी कभी भी, ठीक है, दूर नहीं रह सकता, मैं जो है ये चाहता हूँ कि तुम मेरे पास आओ। ये पर्सन कहीं ना कहीं से जो है ना आपको जो है आपसे बात करने की चाहत रखेंगे, आपसे बात करने की उम्मीद जो है ना इनके अंदर वो रहेगी। यहाँ मैं देख पा रही हूँ कि आपके पार्टनर आपको लेकर के, है ना, आपको लेकर के कहीं ना कहीं बातें करते हुए दिख रहे हैं, जैसे कि किसी तीसरे पर्सन से आप दोनों के बीच में कोई कॉमन फ्रेंड हो सकता है जिससे ये पर्सन बातें करते होंगे, पूछते होंगे हाँ कैसा है, क्या है, या कैसी है, क्या है, क्या हाल चाल है, फाइनली क्या है, उसकी लाइफ में कोई और आ चुका है क्या, ठीक। तो ये पर्सन बातें करते हुए दिख रहे हैं। लेकिन यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि आपने जो होप रखी है इस पर्सन के लिए, इस पर्सन के साथ रिलेशनशिप कंटिन्यू करने के लिए, तो वो भी आपकी होप कंप्लीट होते हुए मैं देख पा रही हूँ, क्योंकि आपने मैनिफेस्टेशन किया है, आपने टेक्निक्स का यूज़ किया है, आपने बहुत सारी चीज़ें की हैं, आपने बहुत ज़्यादा विजुअलाइजेशन किया है, ठीक है, जिसके अनुसार से मुझे नज़र आ रहा है कि आपके पार्टनर के ऊपर इफेक्ट पड़ा है और आपके पार्टनर जो है आपको कांटेक्ट करने के लिए यहाँ पे बेचैन हो रहे हैं, ठीक। यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन सोचते हुए दिख रहे हैं कि इतने टाइम से मुझे बेचैनी नहीं हो रही थी या बात करने की चाहत नहीं हो रही थी, पहले मैंने उसको इग्नोर कर दिया, उसको मैंने बोल दिया, है ना, ऐसा बोला वैसा बोला, लेकिन फिर भी जो है ना मुझे उतना फ़र्क नहीं पड़ रहा था, लेकिन पता नहीं अब क्या हो चुका है, अब क्या हो रहा है कि मेरा माइंड पूरी तरीके से डाइवर्ट हो रहा है और ये पर्सन सोचते हुए दिख रहे हैं कि हाँ मुझे जो है ना बातें करनी है, ठीक है। रिलेशनशिप को कंटिन्यू करने के बारे में ही इनको बातें करनी है, ऐसा नहीं है कि रिलेशनशिप को ख़त्म करना है, नहीं, ख़त्म तो इनको थर्ड पार्टी के साथ करना है। थर्ड पार्टी इनकी साथ जो रिलेशनशिप में है, ठीक है, अगर रिलेशनशिप है इनका थर्ड पार्टी के साथ, तो ये थर्ड पार्टी के साथ पूरी तरीके से अपना जो रिलेशनशिप है इसको ख़त्म कर लेंगे। और यहाँ पे ये मुझे आते हुए दिख रहे हैं आपके पास तीन दिन में, ठीक है, three days, three weeks, three month में ये पर्सन आते हुए आपके पास मुझे दिख रहे हैं। और आज जो मैं लव स्पेल बताऊंगी, ऐसा ही कुछ इफेक्टिव है तो आप उसको ज़रूर देखना, ठीक है। शाम को वो वीडियो अपलोड होगी, शाम को मैं जो है बताऊंगी आपको लव स्पेल, ठीक है, तो वो वीडियो ज़रूर देखना, ठीक है। तो यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि आपके जो पार्टनर है ना, यहाँ आपके लिए एक्शन लेने के लिए सोचते हुए दिख रहे हैं, डिसीजन लेने के बारे में सोचते हुए दिख रहे हैं, ठीक है। तो कब तक एक्शन ले लेंगे, आप कहोगे दी कब तक एक्शन ले लेंगे, तो मैंने कहा ना तीन से चार दिन आप वेट करो, तीन से चार महीने भी हो सकते हैं। लेकिन जिनके रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है उनका ही तीन से चार महीने लगेगा, जिनके रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है उनका तीन से चार दिन लगेगा या तीन से चार वीक लगेंगे, ठीक है। सो मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है आपके कार्ड्स में, आज सुबह सुबह जो है ये पर्सन सोचते हुए दिख रहे हैं। आप लोग मुझे Facebook, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करें और जिनको पर, पर्सनल रीडिंग लेनी है दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट करें, पेड रीडिंग होती है वो रीडिंग, ठीक है। सो, चलिए फिर करते हैं रीडिंग को खत्म, मिलते हैं फिर अगली रीडिंग में। तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। Bye bye.